हेलो स्टूडेंट्स तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडियो चैनल पे। इसका नाम है Ankit Singh यार महाराष्ट्र SSC BOARD के स्टूडेंट हिंदी का पेपर है कल। तो देखो, आप लोग का जो विभाग पाँच होता है उपयोजित लेखन, जिसमें लेटर राइटिंग, फिर आपका वृत्तांत लेखन हो गया, फिर निबंध लेखन हो गया, विज्ञापन लेखन हो गया, तो ये सब जो आते हैं सबका एक बार फॉर्मेट बता देता हूँ, सॉल्यूशन बता देता हूँ किस तरीके के आंसर होते हैं। तो ये हमारा एक इनफॉर्मल लेटर है, ठीक है। इनफॉर्मल लेटर हम किसी अपने करीबी को लिखते हैं, और तो ये एक इनफॉर्मल लेटर है। तो इसका कैसा होता है बॉडी देख लो। तो देखो, सबसे पहले आप डेट से शुरू करोगे, फिर आप जिसको लेटर लिख रहे हो, मंगेश को लिखा जा रहा है, फिर उसका एड्रेस लिखोगे, फिर शुरू क्या लिखोगे आप, वो आपका क्या है, मंगेश क्या है, प्रिया भाई, मधुर प्यार, और फिर आप बॉडी लिखोगे पूरी की पूरी, जो भी आपको लिखना है, जो भी आपका लेटर में मांग रखा होगा। और फिर नीचे क्या करना है, जो लेटर मतलब आप लेटर लिख रहे हो ना, तो आपको लिखना है तुम्हारी बहन उमा, 205 नेहरू नगर, नेहरू मार्ग, पुणे, ठीक है। तो इस तरीके से ऊपर जो है जिसको भेज रहे हो उसका, और नीचे जो है आपका लिखना है, ठीक है, आपका सारा डिटेल, ठीक है, और बीच के अंदर बॉडी। और इसमें क्या है, ये इधर प्रिय भाई से करना है, प्रिय भाई अगर बहन होती तो प्रिय बहन, और अगर पापा होती तो प्रिय पिता, ठीक है, मामा, प्रिय माता, ऐसे लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट ये जो यार एक फॉर्मल लेटर है, ये किसी आदमी को लिखा जा रहा है एक हिंदी की बुक मंगवाने के लिए, ठीक है। तो यार देखो, दिनांक पहले, सबसे पहले डेट से शुरू करोगे, फिर सेवा में लिखोगे व्यवस्थापक मीरा पुस्तक भंडार। अब यार व्यवस्थापक लिखा गया है, और फिर मीरा पुस्तक भंडार, ये दुकान का नाम है, नेताजी मार्ग नासिक में है, four two two zero four, ये पिन कोड डाल दो। फिर विषय बताओ, देखो इसमें हमने जो है विषय नहीं लिखा था, पर इसमें हम विषय बता रहे हैं कि हिंदी पुस्तक, हिंदी, हिंदी पुस्तकें मंगवाने हेतु पत्र। तो आप नीचे आप माननीय महोदय से शुरू करेंगे, जैसे उधर लिखा था प्रिय भाई, यहाँ पर माननीय महोदय। अब पूरा आप डिटेल दो कि मुझे इतने इतने पुस्तक मंगाने हैं इतने पैसों में, और पुस्तक देखो पुस्तक लिखा हुआ है, और यहाँ पर प्रति, ये प्रतियां कितने कॉपी चाहिए, ठीक है, तो वो सब लिखा हुआ है, ठीक है। नीचे फिर एंड कैसे करोगे, धन्यवाद। और जैसे कि यार इंग्लिश में होता है your faithfully, तो इसमें क्या लिखोगे, भवदीय। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, याद ही नहीं आता एग्जाम के टाइम, तो भवदीय याद रखना, क्योंकि ये अगर नहीं लिखोगे तो आधा मार्क कट जाएगा। भवदीय शुभम, आपका नाम, 45 गणेश नगर जलगांव, ठीक है, ये हो गया। अब ये यार देखो, ये होता है निम्नलिखित गद्यांश पढ़कर ऐसे चार प्रश्न तैयार कीजिए जिनके उत्तर गद्यांश में एक एक वाक्य में हो। तो यार आपको ये पैसेज पढ़ना है, और इस पैसेज को आधार पे, पैसेज के आधार पे आपको ऐसे चार प्रश्न बनाने, चार क्वेश्चन बनाने जिसके आंसर एक एक वाक्य में हो। तो चलो पैसेज तो अभी नहीं पढ़ेंगे, पर सवाल देख लेते हैं। तो भारत रत्न सीवी वेंकट रमन को कब और कौन सा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इसका सवाल एक ही वर्ड में होगा ज्यादा ज्यादा। सीवी वेंकट रमन का जन्म कब और कहाँ हुआ था, ये ठीक है। रमन के पिता कहाँ और कौन से कॉलेज में नियुक्त हुए, ठीक है। रमन रमन मद्रास में कौन से कॉलेज में पढ़ने गया, तो चलो ठीक है, आपको समझ में आ गया। अब देखो, नेताजी विद्यालय औरंगाबाद में मनाए गए स्वच्छता अभियान का 60 से 80 शब्दों में वृत्तांत। तो ये वृत्तांत लेखन होता है रिपोर्ट राइटिंग। तो क्या लिखा है, नेताजी विद्यालय में औरंगाबाद में मनाए गए तो स्वच्छता अभियान मनाया गया था एक नेताजी विद्यालय में, तो वहां पर जो है आपको उसके ऊपर एक रिपोर्ट लाइट रिपोर्ट तैयार करनी है, ठीक है। तो वृत्तांत में स्थल, काल, घटना का उल्लेख होना अनिवार्य है। तो जगह का और क्या टाइम था, घट, जो भी घटना है सारे सब कुछ, साल, काल और घटना तीनों का उल्लेख होना बहुत जरूरी है, ठीक है।
तो ये इस तरीके से होता है। सबसे आपको क्या है, डेट से शुरू करो, कल पाँच मार्च 2022 ये पास्ट ही में होगा, रिपोर्ट बना रहे हो तो पास्ट ही होगा कि आप, आपका एनालिसिस होगा, पूरा सब कुछ पास्ट में लिखना है, ठीक है। तो कल पाँच मार्च 2022 की को होली के अवसर पर नेताजी विद्यालय, जो भी यार इस तरीके से आपको पूरा बॉडी में लिखना है, ठीक है। फिर आ, हाँ, तो इसी तरीके से आपको एक रिपोर्ट देना है साठ से अस्सी शब्द में। ये छोटा ही होता है, ज्यादा बड़ा नहीं होता है। इसमें आपको कुछ अलग से नहीं लिखना होता है, जैसे लास्ट में कोई एंडिंग में कुछ नहीं, कुछ नहीं, सीधा एक रिपोर्ट तैयार करनी होती है। शुरू करना डेट्स वगैरह से, ठीक है। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित मुद्दों के आधार पर सत्तर से अस्सी शब्दों में कहानी लिखकर उचित शीर्षक दीजिए तथा सीख लिखिए। तो देखो यार आपको एक कहानी लिखनी है, तो ये कुछ दिया है, मोहन और मोहन और माता पिता सुखी परिवार, मोहन हमेशा मोबाइल पर, कान में ईयरफोन, माता पिता का मना करना, मोहन का ध्यान ना देना, सड़क पर कार, सड़क पर करना, सड़क पार करना, कान कान में ईयरफोन, दुर्घटना, सीख। तो देखो यार ये एक स्टोरी देख के लग रही है कि यार एक बच्चा है, बिगड़ेल बच्चा है, दिन भर फोन यूज करता रहता है, ईयरफोन लगाया रहता है, जिसकी वजह से माता पिता परेशान है, माता पिता उसको सीख देते रहते हैं कि ये मत करो मत करो। फिर वो शायद एक बार सड़क पर मोबाइल यूज करते हुए ईयरफोन लगाते हुए जा रहा होगा और सड़क पार करते वक्त उसके साथ कोई दुर्घटना हुई है और उससे क्या सीख। तो देखो क्या अब हम इसका जो स्टोरी का वो क्या होगा, हेडिंग क्या होगा, अब पछताए होत क्या, होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। यार जब तक उसको समझ में आया, एक्सीडेंट हो गया होगा जरूर, रोड पे गया होगा तो एक्सीडेंट हो गया, अब एक्सीडेंट हो गया तो अब समझ में आ रहा है कि ये मैंने गलत किया, तो अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। फिर आपको बीच में पूरा का पूरा आप कहानी लिखोगे जैसा जैसा मैंने आपको बताया। फिर एट द एंड सीख क्या दोगे, अपनी आदतों पर नियंत्रण होना आवश्यक है, अपनी आदतों पर नियंत्रण होना आवश्यक है। बिल्कुल कोई भी आदत आपके सर पे नहीं चढ़ जानी चाहिए, उसके ऊपर नियंत्रण होना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित जानकारी के आधार पर 50 से 60 शब्द के में विज्ञापन तैयार कीजिए। तो अब यार विज्ञापन आपको यार एक मस्त एडवर्टीजमेंट देना है, विज्ञापन करना है, ठीक है। तो ये कुछ टॉपिक दिए हैं, निर्मल सैनिट निर्मल सैनिटाइजर, विष, विषाणुओं के में से, से रक्षा, विभिन्न रंग और गंध भारत में जो भी है लिखा हुआ है। तो इस तरीके से एक, आप ड्राइंग भी बना ही सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, ठीक है। तो हाथों पर ये एक अच्छा तरीके से आपको साफ सुंदर एडवर्टाइज करना होता है, ठीक है, जिससे क्या है आप लोग को अच्छा लगे। अब लिखा है निम्नलिखित विषय पर 80 से 100 शब्द में निबंध लिखिए। तो अब एक निबंध है तो क्या है, मेरा प्रिय त्यौहार, तो इसमें कुछ नहीं करना है आपको यार, मेरा प्रिय त्यौहार लिखना है ऊपर हेडिंग, और फिर अपना मेरा प्रिय त्यौहार पर लिखते जाओ लिखते जाओ, और थोड़ा बड़ा लिखना है, ठीक है। तो होप करता हूँ पूरा का पूरा आपको समझ में आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो एंड करते हैं। Thank you.